अभी आप लोग देख रहे होंगे कि आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करने की बात की जा रही है और क्यों करना ज़रूरी है, और अगर आप लोग नहीं करते हैं तो क्या नुकसान हो सकता है, और अगर करना है तो कैसे करेंगे, इसकी प्रोसेस क्या है, ऑनलाइन हो जाएगा या आपको कहीं दुकान पर जाना पड़ेगा या घर से ही आप लोग कर सकते हैं। इन सब के बारे में आज हम लोग एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। और मुझे ऐसा लगता है कि आप सभी के पास इस तरह का स्क्रीन पर आप लोग जो आधार कार्ड देख रहे हैं ना, वो भी होगा, सभी के पास होगा, आधार कार्ड भी होगा। और आप देखते हैं कि आपके पास पैन कार्ड भी होगा। आयकर विभाग की तरफ से जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से आपको जो पैन कार्ड दिया जाता है ना, उसी की बात कर रहा हूं। उसके बाद आप लोग देखेंगे कि इन दोनों को लिंक करना है, यानी कि एक website पर जाना है और आप लोगों को वहां आधार कार्ड और अपना पैन कार्ड डालना है और उसे लिंक करना है। इसे आप लोग किस तरह से लिंक करेंगे? Centre board of direct tax यानी कि सीबीडीटी ने सभी करदाताओं से 31 मार्च 2023 तक अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से जोड़ने के लिए कहा है। ये डेट कब रखी गई है? 31 मार्च 2023 तक। और अगर आप लोग ऐसा नहीं करते हैं तो आपका जो पैन कार्ड है ना, ये 1 अप्रैल 2023 को निष्क्रिय हो जाएगा, फिर ये किसी काम का नहीं रहेगा। और आपको बता दूं कि security and exchange board of India ने भी निवेशकों को पैन को आधार कार्ड से जोड़ने का निर्देश दिया है। और सेबी का कहना है कि प्रतिभूति बाजार में लेन देन जारी रखने के लिए ऐसा करना जरूरी है। लेकिन ऐसे में सवाल ये भी उठता है कि आखिर इसकी जरूरत क्यों पड़ रही है, और पहले भी तमाम काम आधार के पैन कार्ड से बिना जुड़े हुए हो रहे थे। और इसमें सबसे पहले बात यही आती है कि पैन को आधार से लिंक करने के पीछे क्या तर्क दिया जा रहा है। तो आयकर विभाग ने पैन को आधार से जोड़ने की घोषणा तब की जब ये जानकारी मिली कि एक व्यक्ति को कई पैन कार्ड आवंटित किए गए हैं या कई लोगों के पैन कार्ड का नंबर एक ही है। यानी कि आयकर विभाग ने यह फैसला पैन डेटाबेस में दोहराव दोहराव को कम करने के लिए किया है कि हर किसी के पास एक ही पैन कार्ड रहे, एक के पास अधिक पैन कार्ड ना हो जाए या एक ही नंबर के पैन कार्ड कई लोगों के पास ना हो जाए। पैन को आधार से लिंक करने की जरूरत किसे किसे है? तो मार्च 2022 में सीबीडीटी की तरफ से जारी किए गए एक सर्कुलर के मुताबिक 1 जुलाई 2017 को तक जिन लोगों को पैन आवंटित किया गया है, पैन कार्ड, उन्हें अपना आधार कार्ड और पैन को जोड़ने की जरूरत है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका पैन कार्ड निष्क्रिय हो जाएगा। क्या निष्क्रिय हो जाएगा?
पैन को आधार से लिंक करने की जरूरत किसे नहीं है, ये भी देख लीजिए। तो 80 साल और या उससे ज़्यादा की आयु के कोई भी व्यक्ति को पैन का को आधार से लिंक करने की जरूरत नहीं है। कहने का मतलब ये सीधा सा है कि जिसकी उम्र 80 साल या उससे ज़्यादा है उसे पैन को आधार कार्ड या आधार कार्ड को पैन, पैन कार्ड से लिंक नहीं करना है। और वो लोग जो इनकम टैक्स नहीं भरते वालों की कैटेगरी में आते हैं वो भी नहीं, उन्हें भी जरूरत नहीं है। अगर आप भारत के नागरिक नहीं हैं तब भी आप लोगों को आधार कार्ड पैन कार्ड को लिंक करवाने की जरूरत नहीं है। अगर पैन को आधार से लिंक नहीं किया गया तो क्या होगा? तो केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने कहा है कि अगर कोई व्यक्ति अपने पैन को आधार से नहीं जोड़ता है तो पैन कार्ड बंद कर दिया जाएगा। और पैन कार्ड बंद होने या निष्क्रिय होने का मतलब है कि आप अपने पैन कार्ड का इस्तेमाल कहीं नहीं कर पाएंगे। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो नुकसान क्या होगा, उन नुकसान को देख लीजिए आप लोग। पैन कार्ड निष्क्रिय हो जाएगा तो आपको आयकर रिटर्न दाखिल करने में दिक्कत आएगी, रुके हुए रिटर्न पर कार्रवाई भी नहीं की जाएगी और पैन के निष्क्रिय होने के बाद रिटर्न के मामले में लंबित कार्रवाई पूरी नहीं हो पाएगी। पैन निष्क्रिय होने से आपका टैक्स भी ज़्यादा कटने की संभावना होगी। इसके अलावा व्यक्ति को बैंकों या किसी भी वित्तीय लेन देन करने में भी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि पैन लेन देन के लिए एक महत्वपूर्ण केवाईसी दस्तावेज है। और आप देखेंगे सेबी ने निवेशकों के लिए पैन को आधार से जोड़ना क्यों जरूरी बताया है, तो इसका सीधा सा जवाब यह है कि पैन शेयर बाजार में सभी लेन देन के लिए एक जरूरी पहचान के तौर पर काम करता है। और अभी आप लोग लोन लेने जाइए, कुछ करवाइए, पैन कार्ड मांगते हैं आपका, और साथ ही एक केवाईसी का भी हिस्सा है। और इसीलिए सभी मौजूदा निवेशकों को पहले अपने पैन को अपने आधार के साथ जोड़ना जरूरी है। ऐसा करने से निवेशकों को सिक्योरिटी मार्केट में ट्रांजैक्शन करने पर कोई दिक्कत नहीं होगी। और इनकम टैक्स एक्ट 1961 के प्रावधान के तहत सभी लोगों को pan aadhaar link कराना जरूरी है। अगर आपको पैन को आधार से नहीं जोड़ते हैं तो mutual fund, stock, bank account खुलवाने जैसे काम भी नहीं कर पाएंगे। तो अगर दोनों हैं आपके पास तो आसानी से आप लोग जुड़वा लीजिएगा। और पैन बेकार होने पर क्या जुर्माना लगेगा, तो ये भी बात हो रही है। बेकार पैन कार्ड को अगर आप वित्तीय कामों के लिए इस्तेमाल करते हैं तो आप पर जुर्माना भी लगाया जाएगा। इन, इनकम टैक्स एक्ट की धारा दो सौ बहत्तर बी के तहत आपको दस हजार रुपये तक का जुर्माना देना पड़ सकता है। अगर आप 31 मार्च 2023 तक पैन को आधार कार्ड से लिंक नहीं करा लेते तो आपको एक हजार रुपये लेट फाइन देना होगा और आपका पैन कार्ड एक्टिव हो जाएगा। और बता दें कि सीबीटी ने 30 जून 2022 के बाद से पैन को आधार से लिंक कराने पर एक हजार रुपये लेट फाइन लगा दी है। अब बात आती है कि पैन को आधार से लिंक कैसे करेंगे, तो ये सबसे पहले तो आप लोग आप एसएमएस और ऑनलाइन दोनों तरीके से आप, आप अपना आधार लिंक करा सकते हैं।
कैसे? सबसे पहले आप लोग एसएमएस के जरिए, मैसेज के जरिए कैसे करेंगे इसे देख लीजिए आप लोग। तो आप लोगों को अपने जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है ना, जो आपका मोबाइल होगा, जो आप देखते हैं कि पैन कार्ड में लगा होगा, आधार कार्ड में लगा होगा, बैंक अकाउंट में लगा रहता है, तो उसी की बात कर रहा हूं, पर्सनल फ़ोन नंबर की। तो पर्सनल नंबर से आपको पाँच छः सात छः सात आठ या फिर आपको पाँच छः एक छः एक नंबर पर एक एसएमएस करना होगा, मैसेज करना होगा। और UP U I D P A N यानी कि 10 अंकों का पैन कार्ड नंबर और 12 अंकों का आधार कार्ड नंबर दर्ज करने होंगे। उसके बाद आप देखेंगे कि एसएमएस आपको पैन आधार लिंक की स्थिति के बारे में जानकारी देगा और आधार और पैन केवल तभी लिंक होंगे जब करदाता की जन्म तिथि दोनों दस्तावेजों से मेल खाती है। अलग अलग नहीं होने चाहिए डेट ऑफ बर्थ। मालूम चला कि आधार कार्ड में अलग है, पैन कार्ड में अलग है, ये देख लिया करिएगा, कई बार इस तरह की गलतियां हो जाती हैं। और आप इनकम टैक्स पोर्टल पर जाकर ऑनलाइन तरीके से पैन को आधार से लिंक करा सकते हैं। और इसका प्रोसेस भी समझ लीजिए, वो तो आप देखिए मैसेज के द्वारा आप लोगों ने समझ लिया। तो इसमें आपको आयकर विभाग की आधिकारिक website income income tax India e filing dot G O V dot in पर जाना होगा। और इसे आप लोग एक बार बता देता हूं, अगर आप लोग इसकी मेन साइट पर जाएंगे ना तो इस तरह से आप लोगों के सामने एक क्या रहेगा, वेबसाइट खुल जाएगी। और यह आप देखिए, आप लोग ई वेरिफिकेशन रिटर्न देख सकते हैं, लिंक आधार स्टेटस। अगर आप लोगों को मालूम नहीं है कि आपने कभी अपडेट किया है या नहीं किया है, लिंक किया है या नहीं किया है, और आपको चेक करना है, तो इस पर आप लोग लिंक आधार स्टेटस पर आप लोग क्लिक कर दीजिएगा। और इस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने एक वेबसाइट खुल जाएगी और यहाँ आप लोग जाकर अपना आधार कार्ड डालेंगे, लिंक, और आप देखेंगे पैन कार्ड डालेंगे। और जैसे ही आप लोग सबमिट करेंगे सामने लिख के आ जाएगा कि पहले से आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड लिंक है। अगर नहीं है तब भी आप लोगों को बता दिया जाएगा। ठीक है, तो ये आप लोग काम कर लीजिएगा। देखिए यहाँ आप लोगों को करना है, देखिए यहाँ ऊपर पैन नंबर डालना है, नीचे आपको आधार डालना है और यहाँ व्यू लिंक आधार स्टेटस देखना है। अगर जुड़ा होगा तो आपको मालूम चल जाएगा कि जुड़ा है, नहीं जुड़ा होगा तो आपको ये भी मालूम चल जाएगा नहीं जुड़ा है। और अगर आप देखिए आपको जोड़ना है तो यहाँ देखिए माई प्रोफाइल यहाँ लिख के आ रहा है, साफ आप देख रहे होंगे। यहाँ आप देखिए लिंक का ऑप्शन आ रहा होगा, लिंक आधार, यहाँ भी आप जाकर कर सकते हैं। और यहाँ आप देखेंगे जैसे ही आप लोग खोलते हैं ना, ओपन करते हैं ना, तो यहाँ आ जाता है। देखिए ये आ गया लिंक योर पैन नंबर।
इस पर जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे आप लोग मेन साइट पर पहुंच जाएंगे, वहां से भी आप लोग क्या कर सकते हैं, लिंक कर सकते हैं। अगर आपका रजिस्टर, रजिस्टर नहीं है तो पहले रजिस्ट्रेशन कराएं आप लोग, यहाँ से आप लोग रजिस्ट्रेशन ऊपर से कर लेंगे, ठीक है, या आप अंदर जाएंगे तो वहाँ से भी आप लोग रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। User ID, password, date of birth का इस्तेमाल करते हुए पोर्टल पर लॉगिन करें या यूजर आईडी आपका पैन नंबर होगा। और फिर आप देखेंगे कि अब आपको पैन आधार लिंक के लिए एक पॉप अप विंडो दिखेगी और उस पर आप लोग मेनू बार में जाएं, प्रोफाइल सेटिंग में जाएं और लिंक आधार पर क्लिक करें वहाँ। और जैसे ही आप लोग लिंक आधार पर क्लिक करेंगे तो अपना पैन नंबर, आधार नंबर, अपना नाम दर्ज करें और यह आधार कार्ड पर दर्ज जानकारी से मैच होना चाहिए। अगर, अगर ज़रूरत हो तो I have only year of birth in Aadhaar card box पर टिक कर दें और लिंक आधार कार्ड पर क्लिक करें। अगर दर्ज की गई जानकारी आपके पैन और आधार कार्ड रिकॉर्ड से मिल रही है तो आपके लिंक नाउ बटन पर क्लिक कर दीजिए और इसके बाद आप देखेंगे आपका पैन कार्ड आपके आधार कार्ड से लिंक हो जाएगा। और लिंक होने के बाद आपके एक पॉपअप मैसेज से आपको एक पॉपअप मैसेज आएगा और बता दिया जाएगा कि आपका आधार कार्ड लिंक हो चुका है। और जो चेक करने के लिए प्रोसेस बताई ना, आधार कार्ड और आप लोग पैन कार्ड का नंबर डालकर आप लोग चेक कर सकते हैं कि पहले से ऐसा तो नहीं है कि आपका पहले से लिंक है। तो आयकर विभाग की आधिकारिक साइट पर आप लोग जाएंगे dot dot W W W dot income tax dot G O V dot in पर और लिंक पर क्लिक करें और वहाँ आपको लिंक आधार स्टेटस चेक करने का ऑप्शन मिलेगा जो आपको बताया, आप उस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके कंप्यूटर मोबाइल पर एक नई स्क्रीन दिखाई देगी, आपको अपना PAN number, Aadhaar card number दर्ज करना होगा और पूरी जानकारी भरने के बाद लिंक आधार स्टेटस देखें पर क्लिक करेंगे और आपके आधार पैन की जानकारी यहाँ पर दिखेगी और यहाँ पर आपको मालूम चल पाएगा कि आपका पैन कार्ड आधार से जुड़ा है या नहीं जुड़ा है। तो ये काम मुझे लगता है कि आप सभी घर से आसानी से कर लेंगे, कोई बड़ा भारी, भारी भरकम काम नहीं है। और इसीलिए तो आप देखते हैं कि डिजिटल इंडिया की बात होती रहती है, तो साक्षरता बढ़ाने की भी बात होती रहती है कि ये छोटे-छोटे काम हैं जो व्यक्ति घर से ही कर सके, आसानी से कर सके। तो इस तरह से आप लोग भी कर लीजिएगा। कोई परेशानी हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं।